नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
पश्चिम बंगाल में कांग्रेस और टीएमसी के बीच राजनीतिक बयानबाजी थमने का नाम नहीं ले रही है। कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी ने बंगाल में बढ़ रहे डेंगू के मामलों को लेकर mamtabanerjee पर निशाना साधते हुए इसे ममता मेड डेंगू बता दिया। वहीं टीएमसी ने कहा कि कांग्रेस को गठबंधन की मर्यादा पार नहीं करनी चाहिए। अधीर रंजन चौधरी ने बीते मंगलवार को डेंगू के बढ़ते मामलों पर कहा कि यह डेंगू तो मैन मेड डेंगू है। दूसरे शब्दों में कहो तो ममता मेड डेंगू है। दीदी ने बंगाल के लोगों को भगवान भरोसे छोड़ दिया है। सरकार ने कह दिया है कि हम कुछ नहीं कर सकते। बंगाल कांग्रेस अध्यक्ष ने mamtabanerjee पर निशाना साधते हुए यहां तक कह दिया कि बंगाल में राक्षसी राज चल रहा है। अधीर रंजन ने कहा, डेंगू से हो रही मौतों पर पर्दा डाला जा रहा है, मौत का कारण नहीं बताया जा रहा है, सामान्य मौत बताई जा रही है ताकि सरकार की छवि खराब न हो। बंगाल में क्या चल रहा है? इस बंगाल में राक्षसी राज चल रहा है। वहीं इसके जवाब में टीएमसी की ओर से कहा गया कि कांग्रेस को इंडिया गठबंधन की मर्यादा का पालन करना चाहिए। टीएमसी नेता कुणाल घोष ने कहा, डेंगू एक समस्या है, लेकिन स्थानीय अधिकारी इसका मुकाबला करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। अधीर रंजन चौधरी और प्रदेश कांग्रेस को इंडिया गठबंधन की लाइन बरकरार रखनी चाहिए। वे दोहरी नीति अपना रहे हैं। गठबंधन के शीर्ष नेतृत्व की इस समस्या पर विचार करना चाहिए। टीएमसी नेता के।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।